हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप फ़ोनपे एप्लीकेशन में अपना upi id kaise bana सकते हैं। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हैं कि फ़ोनपे एप्लीकेशन में upi id kaise बनाया जाता है तो आप इस वीडियो को एंड तक देख सकते हैं। तो चले गाइस फिर देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस आपको सिंपली क्या करना होगा, सबसे पहले आपको फ़ोनपे एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पे आपको होम स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे माई upi id यहाँ पे ऊपर की साइड में आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे यही upi id होती है। अब गाइज यहाँ पे आपको फ़ोनपे एप्लीकेशन बहुत सारी upi id provide करता है, आप उनमें से कोई भी upi id बना सकते हैं, यानी कि अपना मनपसंद upi id आप यहाँ पे होम स्क्रीन पे ला सकते हैं। वही आपको इस वीडियो में बताना है। तो यहाँ पे आपको प्रोफाइल वाला आइकन पे क्लिक करना है। जैसा आप अपने प्रोफाइल वाला आइकन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। आपने जो बैंक ऐड किया होगा यहाँ पे बैंक शो करेगा। उसके बाद यहाँ पे प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके आप दूसरा भी बैंक ऐड कर सकते हैं। आप जितना भी बैंक ऐड करके रखेंगे फ़ोनपे एप्लीकेशन में यहाँ पे शो करेगा। तो जिसका भी upi id बनाना है आपको वहाँ पे शो करेगा, लेकिन उसके लिए आपको यूपीआई सेटिंग पे जाना होगा। यहाँ पे आपको यूपीआई सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा। जब आप यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा upi id। यहाँ पे बहुत सारी upi id है यहाँ पे, और यहाँ नीचे की साइड में जो upi id है यही हमारे होम स्क्रीन पे शो कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे at the rate Y B L है, at the rate I B L है, at the rate A X L है, और यहाँ पे आपको जो भी upi id चाहिए वहाँ पे आप होम स्क्रीन पे लगा सकते हैं। अब आपको मैं बता दूं upi id कैसे बनाया जाता है। देखिए यहाँ पे आपको फ़ोनपे एप्लीकेशन ऑलरेडी यहाँ पे बहुत सारे upi id provide करता है। आप जो चाहें अपना upi id बना सकते हैं, यानी कि सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको upi id को यहाँ पे एक्टिवेट करना होता है, ठीक है। अगर जिसके आगे एक्टिवेट लिखा है यानी कि वो एक्टिवेट नहीं है, तो आपको क्या करना है, एक्टिवेट वाला ऑप्शन पे क्लिक करके आपको upi id को एक्टिवेट कर लेना है, जो भी upi id होती है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे मेरा ये IBL में भी एक upi id activate नहीं है, तो यहाँ पे मैं एक upi id activate करूँगा, ठीक है। उसके बाद AXL में भी एक upi id activate नहीं है, मैं उसको भी एक्टिवेट कर लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो इतने भी upi id आपको दिख रहे हैं इन सभी को एक्टिवेट कर लेना है आपको। उसके बाद आप जो चाहते हैं कि होम स्क्रीन पे जो आए वो यहाँ पे आ जाए, यहाँ पे तो आपको क्या करना है, जो भी आप चाहते हैं कि यहाँ पे होम स्क्रीन पे आए तो आपको पेंसिल वाला आइकन पे यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसा आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा सेलेक्ट upi id का। तो जो upi id आप यहाँ पे होम स्क्रीन पे लाना चाहते हैं फ़ोनपे एप्लीकेशन पे, यानी कि पैसे का लेन देन करना चाहते हैं, उसी upi id का इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ पे आपको वही upi id select करना होगा, यानी कि कोई भी आपको पैसा भेजेगा तो वही upi id पे आपका पैसा आएगा। यहाँ पे उसके बाद सेव कर देना। जैसा आप यहाँ पे सेव करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है upi ID to display on home, ठीक है। यहाँ पे आपका upi id जो है डिस्प्ले पे होम पे शो करेगा, ठीक है, जो आपने सेलेक्ट किया है, ठीक है। तो ऐसे करके आप अपना upi id select कर सकते हैं, यानी कि इन्हीं में से अपना upi id आपको बनाना है। बस आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो जो इस्तेमाल करना चाहते हैं आपको वही यूपीआई आईडी जो है आपको अपना यूपीआई आईडी सेलेक्ट करके उसी को यूपीआई आईडी बना लेना है, ठीक है। या फिर अगर आप ये चाहते हैं कि आप अपना मनपसंद यूपीआई नंबर सेट करना और उससे पैसे का लेन देन करना, तो अगर आप जानना चाहते हैं कि कैसे यूपीआई नंबर बनाया जाता है, तो आपको इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर के कमेंट करके ये लिखना है कि मुझे यूपीआई नंबर बनाना नहीं आता, मुझे सिखा दीजिए, ठीक है। तो मैं उसके लिए एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा। तो गाइस उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चले गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।